Friends, welcome to my kitchen. इसमें हम डालेंगे एक हरी मिर्च, दो आठ पुदीना के पत्ते और एक आधा छोटा प्याज। दोनों ही फाइनली चॉप्ड हैं सारी चीज़ें, प्याज, पुदीना का पत्ता और हरी मिर्च। पुदीना का पत्ता ज़रूर डालिएगा। इसमें डालेंगे उबला हुआ आलू एक कप और अब हम इसमें डालेंगे नमक हस्ब ज़ायका और इसमें हम डालेंगे आमचूर पाउडर, अगर वो नहीं है तो चाट मसाला डाल दें एक छोटा चम्मच। और अब हम इन सारी चीज़ों को मैश करेंगे। मैं थोड़ी हरी मिर्च और डाल रही हूँ, आप चाहें तो पाउडर वाली मिर्च भी डाल सकते हैं। सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। अगर मैशर से अच्छे से मिक्स ना हो तो हाथों से मैश करें, पर सारी चीज़ें मैश होनी चाहिए। आलू अच्छे से मैश होना चाहिए। तो ये फर्दर हो नहीं रहा तो मैं अब हाथ इस्तेमाल करूँगी। तो हमने इसमें डाला प्याज, पुदीना, हरी मिर्च, नमक, आमचूर पाउडर और आलू। और सारी चीज़ें मिक्स करने के बाद थोड़ा टेस्ट कर लें ताकि स्टफिंग में हर एक चीज़ बराबर है या कम है तो टेस्ट ज़रूर कर दीजिएगा। स्टफिंग रेडी है और मैंने टेस्ट किया, हर एक चीज़ परफेक्ट है। अब हम इसके बॉल्स बना लेंगे। ब्रेड के स्लाइसेस लें तीन, उसके किनारे काटें पहले। अगर आप किनारे नहीं काटेंगे तो जो रोल बनेगा ना वो स्मूथ नहीं बनेगा, उसमें क्रैक्स होंगे। तो इसीलिए ये किनारे ज़रूर काटें, तभी बराबर रोल बनेगा। अब हम बेलन की मदद से इसे रोल कर देंगे, इसे चपटा करेंगे तो अच्छे से पतला रोल बनेगा और टेस्टी बनेगा। तो रोल ज़रूर करिएगा। अब हम एक रोल की हुई ब्रेड स्लाइस लेंगे, दूध में डुबोएंगे। पानी नहीं इस्तेमाल करना है आपको, दूध इस्तेमाल करना है, उससे रिज़ल्ट और अच्छा आता है। अब हम इसे स्क्यूज़ करेंगे, निचोड़ेंगे, इसका पानी दबा दबा के निकालेंगे, और सॉरी दूध दबा दबा के निकालेंगे। और अब हम इसके सेंटर में डालेंगे पोटैटो की स्टफिंग और फिर इस तरीके से बंद करें, एनवेलप बना लें। ऐसे बंद करें, फोल्ड करें, एक एनवेलप बना लें, फिर हाथों में दबा दबा के इसका रोल बना लें। तो सारी चीज़ें मिक्स हो जाएंगी और वो अच्छे से रोल बन जाएगा। हाथों में ज्वाइन कर लें सारी चीज़ों को और बेफिक्र होके बनाएं, ये तेल में बिल्कुल नहीं खुलता। और बोर्ड पे या प्लेट में ऑयल लगा लें और फिर ये रोल रखते जाएं, वरना ये बोर्ड पे या प्लेट पे चिपक सकता है, क्योंकि ब्रेड गीली है ना, तो आपकी ब्रेड फट ना जाए। तो मैंने बोर्ड पे रख दिया है। अब हम दूसरी ब्रेड स्लाइस लेंगे, दूध में डिपोएंगे। जैसे डुबोएं फ़ौरन से निकालें, वरना ब्रेड गीली हो जाएगी। और फिर इसका मिल्क निकालें निचोड़ निचोड़ के। और अब हम इसके सेंटर में फिर से पोटैटो की स्टफिंग रखेंगे। ज़रूर बनाएगा, मस्त बनता है, बिल्कुल ज़बरदस्त। अब हम इसके किनारे सेंटर में लाएंगे और इस तरीके एनवेलप शेप में फ़ोल्ड करेंगे और फिर हाथों से दबा दबा के रोल बनाएंगे। मैं आपको एक और दिखा देती हूँ लास्ट, क्योंकि मैं बना ही तीन रही हूँ। इतनी स्टफिंग तीन रोल्स के लिए इनफ है।
तो अब हम एक और ब्रेड स्लाइस लेंगे और दूध में डिबोएँगे, फिर इसको निचोड़ के इसका दूध निकालेंगे, दूध ज़रूर निकालें। और अब हम इसके सेंटर में स्टफिंग रखेंगे और इसी तरह फोल्ड करेंगे। और मैंने तेल गरम करने के लिए रख दिया है पहले ही, क्योंकि तेल बहुत गर्म होना चाहिए, वरना लो फ्लेम पे ये आपका तेल पी सकते हैं। तो तेल गरम हो रहा है तब तक ये मैं रोल बना रही हूँ। तो चलते हैं अब इसे फ्राई करने की तरफ। तेल बहुत गर्म है और फ्लेम हाई है। धुएंदार तेल नहीं होना चाहिए, पर तेल गर्म होना चाहिए। और फ्लेम हम हाई पे फ्राई करेंगे गोल्डन ब्राउन। तो बिल्कुल भी आप अगर मेरी टिप्स फॉलो करेंगे ना तो आपके रोल बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे, ऑयली बिल्कुल नहीं बनेंगे। तो ये एक साइड से पक गए हैं तो धीरे धीरे से पलटें। और गरम तेल में डालने का ये भी फ़ायदा होता है, अगर ठंडे तेल में डालेंगे तो ये फट जाएंगे, गरम तेल में ये नहीं फटते हैं और ना ही नीचे चिपकते हैं। तो ये भी एक फ़ायदा है। और ये तेल भी नहीं पीते हैं और दूध की वजह से बहुत फ्लफ़ी, नरम, क्रीमी बनते हैं। तो ये जब गोल्डन ब्राउन हर तरफ से हो जाए फिर हम इन्हें निकाल लेंगे। ये पक गए हैं, गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, तो इन्हें अब हम निकाल लेते हैं प्लेट में। ये देखें ज़बरदस्त कलर आया है। और टोमेटो केचप के साथ हम इसे सर्व करेंगे। मैंने तो जैसे बनाया फ़ौरन ही खा लिया, इतना यमी बना था। Thank you for watching. Please like, share, comment, subscribe. Your views matters a lot. Press bell icon button, घंटे के बटन को ज़रूर दबाएं। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में। अपना ख्याल रखें। Thank you for watching. और देखिए मैं एक आपको खा के भी दिखा देती हूँ टोमेटो केचप के साथ। ये देखें स्टफिंग कितनी अंदर ज़बरदस्त बनी है, बिल्कुल ऑयली नहीं है। ये देखें स्टफिंग भी बराबर डली हुई है। Thank you for watching. Yummy home made is the best. Thank you for watching.